Hello friends, welcome to Adhigam YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम नंबर सिस्टम के बारे में जानेंगे कि संख्या क्या है, संख्याओं का विशेषताएँ और इसके प्रकार, और हमें नंबर की आवश्यकता क्यों है। तो इसके लिए मैं एक अपनी एक स्टोरी सुनाता हूँ। बात सन 2011 की है। 5 मई का दिन था। मेरा टेंथ का रिजल्ट आने वाला था। मुझे बहुत डर लग रहा था। मैं सुबह 9 बजे इंटरनेट कैफ़े के लिए निकला। जाते समय मेरी माँ ने मुझे सौ रुपये दिए और कहा कि अगर 80 परसेंट से ऊपर आए तो एक लार्ज पिज़्ज़ा लेकर आना। मैंने अपना रिज़ल्ट देखा, मुझे चौहत्तर दशमलव चार प्रतिशत मिला। फिर भी मैं छः स्लाइस वाला पिज़्ज़ा लाया। मेरी माँ ने मेरी बहुत कुटाई की और मुझे एक तिहाई पिज़्ज़ा ही दिया, एक तिहाई पिज़्ज़ा ही दिया। आपने इस स्टोरी में नोटिस किया होगा का होगा कि डेली लाइफ में बहुत से नंबर, टाइम, परसेंटेज, क्वांटिटी अर्थात मात्रा इत्यादि बताने बोलने में उपयोग करते हैं और ये नंबर कितने इम्पोर्टेंट हैं, इसलिए हमें नंबर की जानकारी होना आवश्यक है। तो सबसे पहले हम नंबर के बारे में बात करते हैं। आप लोगों को पता होगा कि हम zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine इन्हीं टेन डिजिट की हेल्प से बहुत सारे इनके बहुत सारे नंबर बनाते हैं और इनके अलग-अलग कॉम्बिनेशन से लाखों करोड़ों अरबों संख्याएँ लिखे जा सकती हैं। अब इन्हीं नंबरों के कॉम्बिनेशन से अलग-अलग प्रकार के नंबर बनते हैं। चलिए हम इनका वर्गीकरण कर कर देखते हैं। जब नंबर का हम वर्गीकरण करते हैं तो नंबर मेनली दो पार्ट में डिवाइड होते हैं। पहला जो नंबर होता है वो रियल नंबर और सेकेंड नंबर है वो इमेजिनरी नंबर कहलाता है। रियल नंबर वे नंबर होते हैं जिन्हें हम नंबर लाइन में प्लॉट किया कर सकते हैं। रियल नंबर में माइनस इन्फिनिटी से लेकर प्लस इन्फिनिटी तक के सारे के सारे नंबर जो नंबर लाइन पर प्लॉट किए जा सकते हैं उन्हें हम रियल नंबर कहते हैं। जैसे minus four, minus two, two by three, zero point four six, इस प्रकार आप जितने चाहें उतने नंबर, जो भी नंबर आप सोच सकते हैं उन्हें हम रियल नंबर कहते हैं। इमेजिनरी नंबर नाम से ही क्लियर है, इसे काल्पनिक संख्या कहते हैं।
काल्पनिक से मतलब यह है कि यह, ये जो नंबर है वो सिर्फ हमारे कल्पनाओं में है, इनका रियल वर्ल्ड से कोई रिश्ता नहीं है। यहाँ कुछ काल्पनिक संख्याएं दी हुई हैं। I equal to इसे हम आयोटा कहते हैं और आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है। और किसी भी नंबर, नेगेटिव नंबर के अगर हमें स्क्वायर रूट के फॉर्म में एक्सप्रेस करना होता है तो हमें इमेजिनरी नंबर की आवश्यकता होती है। जैसे मैंने यहाँ माइनस वन को स्क्वायर रूट के फॉर्म में लिखा है, जिसके माइनस रूट में माइनस वन की वैल्यू आई होती है। अब रियल नंबर आगे फर्दर दो पार्ट में डिवाइड होता है। पहला जो हिस्सा है वो है डेसिमल नंबर और जो सेकंड टाइप का जो नंबर है उसे हम integer नंबर कहते हैं। डेसिमल नंबर नाम से ही क्लियर है, इसे दशमलव संख्याएं कहते हैं। दशमलव संख्या आप लोग जानते ही होंगे, जैसे पॉइंट टू सिक्स या ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव या one point two three three ऐसे करके। Integer नंबर को पूर्णांक संख्या कहते हैं। पूर्णांक संख्या से तात्पर्य ये है कि वह कोई भी नंबर जो पूर्ण हो। अब आगे हम डेसिमल नंबर को भी आ, आगे के पार्ट में डिवाइड करते हैं। जो डेसिमल नंबर होता है ये भी दो टाइप का होता है। पहला होता है टर्मिनेटिंग और दूसरा होता है नॉन टर्मिनेटिंग। टर्मिनेटिंग को हिंदी में हम शांत कहते हैं, शांत दशमलव, और नॉन टर्मिनेटिंग को अशांत दशमलव। शांत से यहाँ का तात्पर्य यह है कि पॉइंट के बाद जो भी नंबर आता है, जैसे पॉइंट टू थ्री सिक्स, ये एक निश्चित सम, समय के बाद या एक निश्चित डिजिट के बाद यह नंबर रुक जाता है, इसके बाद आगे डिवाइड नहीं किया जा सकता। और नॉन टर्मिनेटिंग से कहने का मतलब यह है कि जब भी हम किसी संख्या की संख्या से डिवाइड करते हैं तो जो भागफल आता है उसमें पॉइंट के बाद नंबर रैंडमली या रिपीटिंग कंटिन्यूसली फॉर्म में ऐसे चलते रहते हैं, या कभी भी रुकने का नाम नहीं लेते हैं। आगे हम नॉन टर्मिनेटिंग को भी दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग और दूसरा non terminating non repeating. Repeating से मतलब यह है कि कोई भी नंबर बार बार रिपीट होता है, जैसे point two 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 ऐसे करते करते ये आप हज़ारों लाखों करोड़ों बार चले जाएंगे, फिर भी यह कंप्लीट नहीं होगा। और नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग का मतलब यह है कि पॉइंट के बाद जो भी नंबर आएंगे वो रैंडमली फॉर्म में चलेंगे, यहाँ एक कोई भी संख्या रिपीट हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है।
ऐसे करके चलते जाएंगे चलते जाएंगे। फिर हम term terminating number and non terminating repeating number, इन दोनों को मिला के एक नंबर बनता है रेशनल नंबर। रेशनल नंबर को परिमेय संख्या कहते हैं। अब परिमेय संख्या वे संख्याएं होती हैं जिन्हें p बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है, जहां q की वैल्यू ज़ीरो नहीं होती है। एग्जाम्पल के लिए जैसे four by three, two by four, one by six. Non terminating non repeating जो डेसिमल नंबर होता है उसे हम इरेशनल नंबर कहते हैं। इरेशनल नंबर को अपरिमेय संख्या कहा जाता है। अपरिमेय संख्याएं वैसी संख्याएं होती हैं जिन्हें p बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता एवं q equal to q equal to not equal to zero होता है। आगे नंबर का और भी पार्ट है, हम रेशनल नंबर, इरेशनल नंबर या integer नंबर के बारे में और भी चीज़ें जानेंगे। मेरे इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.